दोस्तों infibeam एवेन्यू की बात करें तो यहाँ पे कुछ बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। infibeam एवेन्यू ने एक्सचेंज को कुछ जानकारी दी है, क्या है अपडेट उसको समझने की कोशिश करेंगे। infibeam एवेन्यू की बात करें, यह एक एआई प्लेटफॉर्म आधारित कंपनी है जो यूपीआई ट्रांजैक्शन की सेवाएं भी देती है। दोनों ही बिजनेस इसके बहुत ही शानदार है और लगातार कंपनी अपने बिजनेस को बढ़ा रही है, लगातार बहुत सारे अनाउंसमेंट कर रही है और ऐसे में ये लग रहा है कि ये जो छोटा सा स्टॉक है एक बड़ा मल्टीबैगर बनने को तैयार हो रहा है। क्या ऐसे में इस लेवल पे हमें खरीदारी करनी चाहिए? ये एक छुपा हुआ रुस्तम दिखाई दे रहा है जो आने वाले समय कुछ बड़ा धमाका कर सकता है और जो बड़े फंड हाउस का रुझान है वो भी स्टॉक को लेकर वही कह रहा है। तो यहाँ पे इन सारी बातों को जानेंगे और कौन से म्यूचुअल फंड है जिन्होंने जम के खरीदारी की है इस स्टॉक के अंदर। लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले फ्राइडे के कारोबार की बात कर ले तो स्टॉक की शुरुआत तो पॉजिटिव हुई 37.85 पर, क्लोजिंग थी गुरुवार की 37.70 के आसपास। इंट्राडे में 38.65 का हाई भी बना, यानी काफ़ी अच्छी इसने दौड़ लगाई और जो लो है वो 37.40 का, यानी अच्छी खासी तेज़ी बनी, लेकिन ऊपर के लेवल से प्रॉफिट बुकिंग की वजह से कुछ गिरावट देखने को मिली। दोनों तरफ का माहौल बना, लेकिन अंत में जो क्लोजिंग है वो बिल्कुल फ्लैट रही 37.70 के आसपास, जो गुरुवार की क्लोजिंग थी। न गिरावट हुई न तेज़ी बनी। अब इसकी परफॉर्मेंस को देखें तो एक अप्रैल को स्टॉक ने ज़बरदस्त दौड़ लगाई, 36.05 के आसपास स्टॉक आ गया 5.7% की बम्पर तेज़ी के साथ। फिर 2 अप्रैल को देखें तो कि प्रॉफिट बुकिंग आ गई, स्टॉक 35.75 के आसपास आया जहाँ पे 0.8% की गिरावट हुई। लेकिन 3 अप्रैल को स्टॉक ने एक ज़बरदस्त जंप लगाया, स्टॉक पहुंच गया 38.70 के आसपास जहाँ पे 8.3% की बम्पर तेज़ी देखने को मिली। फिर 4 अप्रैल को यहाँ पे आ गई प्रॉफिट बुकिंग और स्टॉक आ गया 37.70 के आसपास जहाँ पे 2.6% की गिरावट हुई। 5 अप्रैल को फ्लैट क्लोजिंग हुई और स्टॉक अब यहाँ से बड़ी छलांग लगाने को फिर से तैयार हो चुका है। अब यहाँ पे infibeam एवेन्यू की तरफ से जो एक्सचेंज को जानकारी दी गई है कि यानी इस करंट ईयर के लिए अपने जो शेयर होल्डर है उनके शेयर जो फिजिकल रूप से हो या फिर जो डीमेट है उनके लिए यहाँ पे जो बड़ी जानकारी दी है कि यहाँ पे जो इन्होंने अपने इलेक्ट्रॉनिक शेयर ट्रांसफ़र फैसिलिटीज़ के लिए देख सकते हो कि 1 अप्रैल 2023 से लेकर 31 मार्च 2024 तक के लिए अपना जो रजिस्ट्रार और शेयर ट्रांसफ़र एजेंट है वो link in time India private limited को इन्होंने हायर कर लिया है और यही पूरी सेवाएं देंगे पूरे साल भर के लिए। तो जो भी शेयर होल्डर है उनके शेयर है वो इनके पास होंगे, link in time India private limited के पास, जिसका यहाँ पे एड्रेस भी दिया गया है। तो किसी को अगर शेयरों को लेकर कोई प्रॉब्लम है तो वो इस एड्रेस पे अपना कांटेक्ट कर सकते हैं और अपनी जो भी प्रॉब्लम है उसका निवारण वो कर सकते हैं।
अब इसके रिटर्न को देखें तो पिछले पाँच सालों में 259 परसेंट का इसने शानदार रिटर्न दिया। पिछले तीन साल में 66 परसेंट की तेज़ी बनी है, लेकिन पिछले एक साल में 166 परसेंट का इसने बम्पर रिटर्न दिया है। पिछले तीन महीनों में ही 63 परसेंट का ज़बरदस्त रिटर्न दिया है स्टॉक ने। एक महीने के अंदर हिसाब से 1.75 परसेंट की तेज़ी बनी है, वन डे के हिसाब से कोई अपडाउन नहीं। कुल मिला के लगातार पॉजिटिव रिटर्न दिया है स्टॉक ने। अब यहाँ पे देख रहे हो कि जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंट जो इस समय ट्रेंडिंग में है और इससे संबंधित जो स्टॉक है उनमें काफ़ी ज़बरदस्त तेज़ी आ सकती है, क्योंकि ये एक फ्यूचर है। अब आप देखें जितने बिजनेस है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के माध्यम से ही पूरे किए जा रहे हैं, यानी एआई टेक्नोलॉजी जो इंसानों की जगह ले रही है और उनके काम में जो एआई कर रही है। और आप देख सकते हो कि इस सेक्टर में एक कंपनी बहुत मजबूती से आगे बढ़ रही है। तो यहाँ पे इन्होंने एआई के बिजनेस को मजबूती से आगे बढ़ाने के लिए राजेश कुमार को सीईओ बनाया है इनके आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बिजनेस का, और उनके पास 16 साल का अनुभव है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस टेक्नोलॉजी का, जिसके अनुभव के दम पे ये कंपनी तेज़ी से अपने कारोबार को आगे बढ़ा सकती है। और इसके लिए कुछ बड़े फैसले भी लिए जा रहे हैं। इन्होंने यूएस की कंपनी एक्स ड्यूज़ के अंदर 20 परसेंट की स्टेक भी ले ली है। तो कंपनी एआई टेक्नोलॉजी में तेज़ी से आगे बढ़ रही है और जो देश का फ्यूचर है उसको लेकर इन्होंने अपनी कमर कस लिया कि किस तरह से इस सेक्टर में आगे बढ़ा जाए। तो यह एआई टेक्नोलॉजी जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिजनेस है, यह इस कंपनी को बहुत ऊपर लेके जा सकता है। इसके अलावा एक जो बड़ी अपडेट और निकल के आ रही है, आरबीआई ने एक बड़ा फैसला किया है। अब यूपीआई के माध्यम से एटीएम के अंदर आप जो पहले सिर्फ मनी ट्रांसफ़र कर सकते थे, अब उसको आप मनी यहाँ पे देख सकते हो कि डिपॉजिट भी कर सकते हैं। अभी तक ये फैसिलिटी नहीं थी, लेकिन अब आरबीआई ने नई सुविधाएँ शुरू कर दिया कि आप यूपीआई के माध्यम से एटीएम के माध्यम से अपना पेमेंट बैंक अकाउंट में डिपॉजिट कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा नया फ्यूचर है। इसका मतलब यह कि यूपीआई का कारोबार अब बढ़ता हुआ दिखाई देगा। इससे पहले सिर्फ पेमेंट ट्रांजैक्शन के लिए यूपीआई का इस्तेमाल होता था, लेकिन अब एटीएम में भी आप डिपॉजिट कर पाएंगे अपने यूपीआई का इस्तेमाल करके। तो जैसे कि आप देख ही सकते हो कि यहाँ पे infibeam avenues को अभी रिसेंटली आरबीआई की तरफ से यूपीआई ट्रांजैक्शन के लिए लाइसेंस मिल चुका है, पेमेंट एग्रीगेटर का लाइसेंस मिला है। अब कंपनी गूगल पे, फ़ोन पे जैसी सेवाएं देनी शुरू करेगी यूपीआई की। और जैसे कि अब यूपीआई के माध्यम से आप फंड डिपॉजिट भी कर पाएंगे, कैश आप एटीएम के माध्यम से डिपॉजिट कर पाएंगे। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ एक तरह से इसके लिए और इससे संबंधित और कंपनियां जिनका बिजनेस यूपीआई से संबंधित हो। तो फ्राइडे के दिन रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की तरफ से इसका ऐलान किया गया और बहुत जल्दी ये फैसिलिटी शुरू कर दी जाएगी कि यूपीआई के माध्यम से आप डिपॉजिट कर पाएंगे बैंक के अंदर और आपका जो एटीएम के माध्यम से सारी सेवाएं मिल पाएगी। ये बहुत बड़ी बात है। तो कुल मिला के ये जो सारी बातें हो रही है, ये आप समझ सकते हो कि इस सेक्टर में एक बड़ी तेज़ी लाने वाले है। और इसके जो दोनों सेक्टर है, चाहे डिजिटल ट्रांजैक्शन का जो बिजनेस हो या फिर एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिजनेस हो, ये दोनों ही आने वाले समय देश का फ्यूचर है और ऐसे में इसकी प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़ती हुई दिखाई देगी। अब यहाँ पे देखो बड़े म्यूचुअल फंड ने जम के खरीदारी की है। यहाँ पे उनतीस फरवरी के दो जो लेटेस्ट आंकड़े उसके हिसाब से देख सकते हो कि Nippon India Nifty small cap 250 index fund ने यहाँ पे 4.23 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया और उनकी holding month on month basis पे 12 परसेंट बढ़ी है।
Motilal Oswal Nifty small cap two fifty index fund ने यहाँ पे 2.17 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी holding 5.83% month on month basis पे घटी है। इसके अलावा SBI Nifty small cap two fifty index fund ने 2.13 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है और उनकी holding 11.11% month on month basis पे आपको बढ़ती हुई दिखाई देगी। ICICI Pru Nifty small cap two fifty index fund ने 0.91 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग भी 4.46% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ी है। HDFC Nifty small cap two fifty ETF ने 0.62 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी holding 7.12% month on month basis पे यहाँ पे बढ़ती हुई दिखाई देगी। HDFC Nifty small cap two fifty index fund ने 0.48 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग भी 11.69% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ी है। इसके अलावा Motilal Oswal Nifty 500 index fund ने 0.24 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया है, उनकी होल्डिंग भी 2.82% मंथ ऑन मंथ बेसिस पे बढ़ी है। Edelweiss Nifty small cap 250 index fund ने 0.12 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी holding 14.44% month on month basis पे बढ़ी है। Bandhan Nifty small cap 250 index fund ने 0.09 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग 1.90% बढ़ी है। इसके अलावा ICICI Pru S N B B S C five hundred E T F ने 0.06 करोड़ का इन्वेस्टमेंट किया, उनकी होल्डिंग भी 8.15% बढ़ी है। तो ये क्लियरली आप समझ सकते हो कि सभी म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे खरीदारी की है, सिर्फ एक म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे अपनी होल्डिंग कम किया, बाकी सब ने जम के बिकवा शुरुआत की है, खरीदारी अच्छी हुई है। स्पेशली अलग अलग बैंकों के जो म्यूचुअल फंड है, चाहे आईसीआईसीआई बैंक हो, फिर इसके अलावा एचडीएफसी बैंक हो, एसबीआई बैंक हो, बंधन बैंक हो, सब ने बहुत ज़बरदस्त निवेश किया, यानी बैंकों ने ज़बरदस्त भरोसा जताया इस स्टॉक के ऊपर और ये इसके लिए एक शुभ संकेत है। अब कुछ बड़ी डील हुई है, उन डील की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो कि सुबह सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट पर थर्टी सेवन पॉइंट सिक्स जीरो की प्राइस से थ्री लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की बिकवाली हुई। तो फिर नौ बजकर सोलह मिनट पर थर्टी सेवन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से four lakh twenty two thousand शेयरों की खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर यहाँ पे देखो सत्रह मिनट पर three thirty seven point nine five की प्राइस से three lakh thirty four thousand शेयरों की खरीदारी और हुई। फिर उसी समय नौ बजकर सत्रह मिनट पर thirty eight point two zero की प्राइस से थ्री लाख थर्टी थाउजेंड शेयरों की खरीदारी और हुई। फिर नौ बजकर अठारह मिनट पर थर्टी एट पॉइंट थ्री फाइव की प्राइस से three lakh seventy six thousand शेयरों की खरीदारी और हुई। उसके बाद नौ बजकर छब्बीस मिनट पर thirty seven point six zero की प्राइस से four lakh seventy eight thousand शेयरों की बिकवाली हुई। तो उसके बाद दस बजकर तीन मिनट पर thirty eight point two five की प्राइस से एट लाख फाइव थाउजेंड शेयरों की खरीदारी हुई। उसके बाद दस बजकर चार मिनट पर थर्टी एट पॉइंट टू जीरो की प्राइस से four lakh ninety six thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद दस बजकर छः मिनट पर थर्टी एट की प्राइस से फाइव लाख सिक्सटी थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। उसके बाद दो बजकर सैंतीस मिनट पर थर्टी सेवन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से two lakh eighty three thousand शेयरों की फिर से खरीदारी हुई। तो देख सकते हो दोनों तरफ का रुझान बना हुआ, यहाँ पे खरीदारी भी हुई और काफ़ी अच्छी बिकवाली भी हुई है। तो कुछ बड़े फंड जिन्होंने निचले लेवल से खरीदारी की वो अपना प्रॉफिट बुक करें, लेकिन काफ़ी अच्छी खरीदारी हो रही है और ये इशारा है कि स्टॉक आने वाले इसमें एक बड़ा मल्टी बैगर बन सकता है। इसका जो दोनों सेक्टर है, चाहे वो डिजिटल ट्रांजैक्शन का यूपीआई का बिजनेस हो या फिर एआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का बिजनेस हो, ये दोनों इसको बहुत ऊपर लेके जा सकते हैं। ऐसे में लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर इसमें निवेश कर सकते हैं। ये आने वाले इसमें फोर डिजिट में जाने की ताकत रखता है।
लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर बड़े ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.